Dear Friends, आज मैं बात करूँगा अपने experience से, अपनी पढ़ाई से में, मैंने ये देखा है, और मैंने कई दोस्तों में ये देखा है, कि जैसे जो scarring होती है, जैसे आपने कोई भी beard hair transplant करवाया, आपने धाड़ी के बाल लगवाई, आपने डाड़ी के बाल निकल वाई, ये तो छेरे पर थोड़ी से निशान पढ़ जाते हैं, सेर के बाल लगवाई, सेर पर थोड़ी से निशान पढ़ जाते हैं, आपकी कोई भी सिजदी हुए, appendix हुआ, enserine हुआ, हर्णिआ हुआ, तो उसका एक scar बनता हुश्का चीरा आता है उसका एक scar बन जाता है उस-scaring के लिए जो एलुविरा है ये बहुत अच्छा काम करता है ये हमने experience से देखा है अपने मेरे कई दोस्तों ने अपनी experience पर देखा है मैंने अपने उपर देखा है ये मैं इसको कैसे यूज करता हूँ, मैं आज आपको ये बताऊंगा, इसके लिए बहुत सिंपल है, आपने इसको थोड़ा सा ले लेना है, जैसे मैंने इसको इतना सा ले लिया है, इतना सा पीस लेने के बाद में, इसको मैं साइड से थोड़ा सा छिल लेता हूँ, थोड़ा सा इस जयर को हम लोग इसको लगा सकते हैं स्पोसकर आप दाड़ी पे लगाना चाहते हो अगर आपकी दाड़ी से बाल निकाले गए हैं उसमें निशान बना हुआ है या पेट के ऊपर कोई सजरी हुई है पैंडिक सन्या कुछ भी प्लासिक सजरी हुई है कोई स्किन ग्राफ् प्लासिक से लग जाएगा आप चाहो तो इसको अपने बालों में भी लगा सकते हैं बस इस तरीके से इसको यूई करके आप इसको बालों में लगा लीजे मैंने पत्ता पूरा का पूरा पकड़ा हुआ है यह बीच में से उसको खोल लिया था इसकी उंदर जो जेल थी वो सुबह शाम दो बार जरूर लगाएं सकारिंग के लिए अगर कोई निशान है आप उसको पतला करना चाहते हैं आप उससे थोड़ा सा कम करना चाहते हैं तो सुबह शाम आपने इसको लगाना है अलो विरा जेल को फ्रेश अलो विरा ही लेना है अपने घर पे इसका पोदा लगाए उसका पता थोड़ा सा काटिए एक पता ही आपका कई दिन चल जाएगा क्योंकि आपने इसको थोड़ा थोड़ा सा यूज़ करना है बस थोड़ा थोड़ा सा आप इसको यूज़ करते रहेंगे तो आपका एक पत्ता ही कही दिन चाल जाएगा सुबह शाम लगाईए तो साल भर में आपके स्कारिंग में काफी फर्क मैंने देखा है मेरे स्कार में काफी फर्क एक साल में पढ़ जाता है तो ये स्कारिंग के लिए बहुत अच्छी चीज है जो कि मैंने अपने उपर देखी है थैंक यू दन्यवाद